जो है अफवा फेलाए जाती है कि मौलाना के ओपर फत्वा लगा ऐसा कहीं कुछ नहीं होगा देखी है जो द्या है जो ध्या धर्म की नगरी है और धर्म के हर्जात के दिविद्धोता यहां विराजमान है बावरी मजिद के बावरी मजजीद के पखस के इवाल अंसारी जी मौजूद हैं बात करने की कोशिश करेंगे कि आयोध्या मंदिर में अयोध्या में मंदीर बन चुका है और वाईश तारीक की प्रतृतिष्टा में इग्वाल जी भी अमंतित थी और ये भी वहां गय थे आ मंदिर बन चुका है गए थे आप कैसा लगा कैसा कैसा अन्भूद कैसे हुई आपको वहां पर जाकी देखिए जब्या धर्म की नगरी है हर धर्म के हर जात के दिविद्ध होता यहां विराजमान है हम भी सभी सभी धर्मों का सम्मान करते हैं मंदिर बन गया है क्योंकि जब तर जो है मंदिर नहीं बना हुआ था बागवान तो भी राजमान थे आज मंदिर बन चुका है अच्छी है बहुत से लोग आ रहे हैं देश-विदेश से लोग आ रहे हैं परदान मंत्री जी आये थे मुख मंत्री जी आये देश-विदेश के मेहमान भी आये थे अच्छा लगा इगवाल जी एक मौलाना साहब है जिनको जो भी आये थे यहाँ पे उनको धमकी मिली है उनके उपर फत्वा जारी कर दिया गया है इस पर क्या कहना चाहेंगे देखिए फत्वा हमारे हुआ जारी नहीं होता ना उनको कोई धमकी देने वाला है दर्शन करने आये थे उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया है दर्शन तो सभी कर सकते हैं यह तो एक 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 जो है अफ़वा फैलाए जाती है कि मौलाना के ओपर फटवा लगा ऐसा कहीं कुछ नहीं होगा तो कि फत्वा जो लोग इस तरिके से लगाते हैं इसका कोई मतलब ही नहीं लगा ही नहीं है तो कि दर्शन सभी लोग कर सकते हैं सभी उसके हग आ रहा है दर्शन करने के लिए हमारे धर्म में कहीं मना नहीं है जैसे कुछ मुस्लिम समधाय के लोग कहते थे कि रा मंदिर नहीं बनना चाहिए, वहाँ पे होस्पिटल बनना चाहिए, ये बनना चाहिए, वो बनना चाहिए, तो उनको उनके लिए क्या जवाब रहेगा आपका? जो कुछ होना था, वो सब चार साल पर पहले हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया, सारे लोगों ने उसका स्वम्मान किया, अब मंदिर बन चुका है, सारे लोग आ रहे हैं, कहीं कोई बात अजिद्या में नहीं है, हिंदों मुसल्मानों के बीच में सवहाद बना हुआ है, बस, तो यह थे हमारे साथ इगवाल अंसारी जी जो की आयोध्या के रने वाले इस वीडियो में बस इतना ही, वीडियो जनलिस्ट अफशेक पांडे के साथ, अश्चनी पंडे, प्रभुभक्ति, आयोध्या,